आज की यह वीडियो JavaScript सीरीज के Lecture no. 25 होने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आखिर ये do-while loop होता क्या है। पिछली वीडियो में मैंने आपको while loop और for loop के बारे में बताया था। अगर आपको उसके बारे में जानना है या फिर आपने वह वीडियो नहीं देखी, आपको देखनी है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे वहां से चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले कि आखिर ये do-while loop होता क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे आज की इस वीडियो में, प्रैक्टिकली और थ्योरेटिकली दोनों प्रकार से। Jai_Hind दोस्तों, मेरा नाम है निर्भय और प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं, और नए हो और अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना। तो वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर ये do-while loop होता क्या है। जैसे कि आपने while loop में पढ़ा था कि while loop में while loop होता था इस प्रकार से और इसका पैरेंथेसिस होता था, और यहां पर आप कंडीशन या एक्सप्रेशन जो भी आप उसे बोलते थे, कंडीशन आप यहां पर लिखते थे। Then while के बाद यहां पर बॉडी होती थी, लेकिन do-while में ऐसा कुछ नहीं है। जैसे कि आपको नाम समझ में आ रहा है, do, do भी एक कीवर्ड है। डू का मतलब है यहाँ पर कुछ काम करना, लेकिन वो काम कहाँ करना, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा डू इस प्रकार से, और डू को लिखते ही आपको यहाँ पर इसकी बॉडी बनानी पड़ेगी इस प्रकार से। ये कर्ली ब्रैकेट है यार अजीब से। सो, पहले आपको डू लिखना है, देन उसकी कर्ली ब्रैकेट बनाना है, और कर्ली ब्रैकेट क्लोज करने के बाद आपको फिर वाइल लिखना है, और वाइल को लिखने के बाद आपको बाद में सेमीकोलन लगाना है। यही होता है सिंटैक्स आपका do-while loop का। जैसे कि while loop पहले कंडीशन चेक करता था, बाद में कुछ भी परफॉर्म करता था। यानी कि अगर while loop में कंडीशन ट्रू होती थी तब while loop की बॉडी एग्जीक्यूट होती थी, नहीं तो नहीं होती थी। लेकिन पहले डू में काम कराया जाएगा और बाद में कंडीशन चेक करी जाएगी। यानी कि पहले डू यानी कुछ काम करो, उसके बाद जाके कंडीशन चेक करो। अब अगर ये बाद में एक बार काम हो गया, अब अगर ये कंडीशन ट्रू होती है वाइल वाली, तब दोबारा से वही काम करो और फिर से उस काम को करने के बाद फिर से एक बार और कंडीशन चेक करो। अब फिर से कंडीशन ट्रू होती है तो दोबारा से फिर एग्जीक्यूट करो डू की बॉडी को। अब अगर फॉल्स हो जाती है बॉडी यानी कि कंडीशन वाइल की, तो बाहर आ जाओ। अब कहने का मतलब ये है कि for loop और while loop में पहले कंडीशन चेक होती थी, बाद में ही उसकी बॉडी एग्जीक्यूट होती थी, नहीं तो नहीं होती थी। लेकिन do-while loop में कम से कम एक बार तो आपकी बॉडी एग्जीक्यूट होनी ही है, चाहे कंडीशन फॉल्स हो। एक बार एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद कंडीशन चेक होगी, ट्रू है तो दोबारा होगी और फॉल्स है तो फिर नहीं होगी, यानी कि एक बार होनी है। और एक बात और याद रखना कि do-while loop के सिंटैक्स में ये कर्ली ब्रैकेट है, डू लिखने के बाद देन यहां आपको वाइल लिखना पड़ता है और वाइल की जो भी कंडीशन है वो आपको लिखनी पड़ती है। अब वाइल लिखने के बाद आपको यहां पर ये सेमी कॉलन लगाना ही पड़ेगा। अगर आप सेमी कॉलन नहीं लगाते तो वो एक एरर हो जाएगा। ये सिंटैक्स है, इसका सिंटैक्स यानी कि while loop के बाद आपको यहां पर एक सेमी कॉलन लगाना ही पड़ेगा। अब ये चीज तो आपको पता ही होगी कि कंडीशन जो है वो आपका या तो आपको ट्रू रिटर्न करेगा या फिर वो आपको फॉल्स रिटर्न करेगा। अगर वो ट्रू रिटर्न करता है तो ये बॉडी दोबारा एग्जीक्यूट होगी, पहली बार तो हो चुकी है। अब कंडीशन आ गया इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइजेशन आप बाहर कर सकते हैं, जैसे कि आपने यहाँ लिख दिया आई जीरो जीरो इस डू से पहले, और जो इंक्रीमेंट है, क्योंकि मैंने आपको बताया तीन फेसेस होते हैं, आपका होता है एक तो इनिशियलाइज करना, इंक्रीमेंट करना और कंडीशन का। सो इनिशियलाइज आपने ऊपर कर दिया, कंडीशन आपने वाइल में लिख दिया, लेकिन इंक्रीमेंट नहीं है, तो इंक्रीमेंट आप इस डू की बॉडी में करेंगे इस प्रकार से आई प्लस प्लस। अब हमने थ्योरेटिकली बहुत जान लिया, इससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। अगर आपको डेफिनेशन लिखनी है तो do while loop में आप डेफिनेशन लिख सकते हैं कि एक ऐसा लूप होता है जो पहले एक बार, एटलीस्ट एक बार अपनी बॉडी को एग्जीक्यूट करता है, बाद में वाइल की मदद से कंडीशन को चेक करता है। तो अब हम बढ़ते हैं प्रैक्टिकल की तरफ। तो सबसे पहले हम खोल लेते हैं विजुअल स्टूडियो कोड को, और यहाँ पर मेरा पुराना प्रोग्राम लिखा हुआ है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पर लिखना मुझे एक वेरिएबल डिक्लेयर करना, लेट आई जो है वो आपका जीरो से मैंने ऑलरेडी इनिशियलाइज कर दिया, क्योंकि हमें इनिशियलाइजेशन पहले करना पड़ेगा। देन यहाँ पर मैं लिखता हूँ डू, और इसके बाद आपको इसकी बॉडी बनानी है। ये बन गया डू, और मैंने सिंटेक्स क्या बताया कि डू लिखने के बाद आप यहाँ पर वाइल लिख सकते हैं, और वाइल के अंदर कोई भी कंडीशन और बाद में सेमीकोलन मत देना। ये है पूरा का पूरा do while का सिंटेक्स। अब, अब पहले तो हम डू के अंदर की बात करते हैं कि बॉडी में आपको लिखना क्या है। बॉडी में मुझे प्रिंट कराना है कंसोल डॉट लॉग की जो वैल्यू है आई की, द वैल्यू ऑफ आई, एक सेकेंड, प्लस आई, इस प्रकार से। सो जो वैल्यू है आई की वो क्या है, तो देखिए पहले ऊपर आई की वैल्यू जीरो है, तो इसका मतलब ये पहले प्रिंट करेगा जीरो को। देन इसके बाद मुझे आई को प्लस प्लस कराना है, तो इस बार जो अब यानी कि पहले तो आपका जीरो प्रिंट हो चुका है, उसके बाद आपकी वैल्यू जो है वो आई की बढ़ गई है, यानी कि वन हो गई है। अब जब वैल्यू वन हो गई है तो यहाँ पर मैं कंडीशन देता हूँ वाइल में कि जब तक आपका आई छोटा और बराबर है दस के, तब तक आपका डू दोबारा चलता रहे, दोबारा चलता रहे, याद रखना। तो आई प्लस प्लस हो गया यानी कि वन हो गया। सो वाइल में one is less than to ten true है, जब ये ट्रू होगा तो ये बॉडी दोबारा से एग्जीक्यूट होगी डू वाली, और यहाँ पर ये जो वैल्यू ऑफ आई है यहाँ पर वन प्रिंट होगा। देन जो आपका आई प्लस प्लस है ये वापस से टू हो जाएगा, और फिर से कंडीशन चेक होगी, यानी कि two is less than to ten जो कि ट्रू होगा। ट्रू होगा तो डू लूप आपका फिर से चलेगा, डू की बॉडी फिर से चलेगी, और यहाँ पर कंसोल लॉग में हो जाएगा आपका value of I is equal to two. Then I plus plus होगा टू से थ्री हो जाएगा, फिर से कंडीशन चेक होगी। ऐसे ही three four five six seven eight nine ten तक पहुंचेगा, और टेन तक पहुंचने के बाद जैसे ये इलेवन होगा, आई प्लस प्लस से इलेवन होगा आई की वैल्यू, तुरंत आपका ये लो वाइल कंडीशन है वो फॉल्स होगी। और जैसे ही ये कंडीशन आपकी फॉल्स होती है तो इस बार जो आपका कंपाइलर है वो यहां नहीं जाएगा, बल्कि इसके नीचे जो भी लिखा होगा वहां पहुंच जाएगा। सो कंट्रोल से करते हैं सेव और कमांड ओपन करते हैं अपनी, एक सेकेंड, और यहां हम लिखते हैं clear screen C L S, then node, file name home और enter. So value of I zero one two three four five six seven eight nine and ten. अब मैंने आपको क्या बताया कि do while loop कम से कम एक बार तो चलेगा, चाहे कंडीशन फॉल्स हो। अगर मैं लिख देता कि तब तक चले मैं यहाँ पर फॉल्स ही लिख देता हूँ क्योंकि फॉल्स होगा तो चलेगा ही नहीं, क्लियर है ना? तो फॉल्स नहीं है, तो कम से कम जब हमारी कंडीशन हमने पहले ही फॉल्स कर दी तो क्या ये चलेगा? तो नोड सेकेंड नोड होम, तो देखिए वैल्यू ऑफ आई जीरो, एक बार तो ये चल ही गया लेकिन वाइल नहीं चलता। तो यही डिफरेंस होता है आपका do while loop में। बाकी सब चीजें मैंने आपको बताई हुई हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि डू को बाद में लिख देंगे, वाइल को पहले लिख देंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको यही सिंटैक्स को फॉलो करना पड़ेगा। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ। अगर आप वीडियो देखकर जा रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो ये आपकी गलती होगी, क्योंकि अगली बार आपको चैनल को फाइंड करने में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि नाम मेरा थोड़ा सा अलग है और यही मेरे साथ प्रॉब्लम हो रही है कि मैंने जो चैनल का नाम रख दिया Tech Fully, वो थोड़ा सा पब्लिक के लिए याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए प्लीज सब्सक्राइब करके जाइएगा। अगली वीडियो में हम आपसे फिर से मिलते हैं इसी प्रकार की कुछ एक नई टॉपिक के साथ। आज की वीडियो में सिर्फ इतने। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai_Hind.